दो micro:bit यूज़ करते हुए हम एक Radio Controlled Car बनाना सीखते हैं। एक जो micro:bit है वो हमारी कार को ड्राइव करेगा और जो दूसरा micro:bit है हम इन दोनों को Radio function यूज़ करते हुए इसको as a remote control use करेंगे। तो हम यहाँ पर जो भी मूवमेंट करेंगे, मे बी बटन प्रेस या मे बी टिल्ट, उससे हम इस कार को कंट्रोल करेंगे। तो ये कार बनाने के लिए एक तो आपको एक रेगुलर शासी चाहिए। ये किसी भी बहुत किस्म की आती हैं। इसेंशली कोई भी एक आपके पास शासी है जिसमें कि दो गियर्ड मोटर्स लगी हैं, और क्योंकि ये दो गियर्ड मोटर्स जो हैं वो काफ़ी करंट ड्रॉ करती हैं, हम इनको डायरेक्टली micro:bit से नहीं कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए हमारे को एक मोटर ड्राइवर बोर्ड यूज़ करना पड़ता है। मोटर ड्राइवर बोर्ड का इस किस्म के प्रोजेक्ट में फंक्शन केवल ये है कि मोटर ड्राइवर बोर्ड की अपनी अलग पावर सप्लाई होती है और motor driver board through an IC and other components ensure करता है कि हमारी मोटर्स को एडिक्वेट करंट मिल जाए वाइल हम उन मोटर्स को यूजिंग अ micro:bit कंट्रोल कर पाएँ। तो ये मोटर ड्राइवर बोर्ड अलग-अलग किस्म के आते हैं। तो मेरे पास ये एक अलग मोटर ड्राइवर बोर्ड है, पर अभी जो मैं मोटर ड्राइवर बोर्ड यूज़ कर रहा हूँ वो स्पेसिफिकली micro:bit के लिए बना है। तो इसमें micro:bit इस तरीके से फिट हो जाता है और फिर हमारे को केवल यहाँ इन दो पिन्स पे पावर सप्लाई और इन दो पिन्स पे एक मोटर को कनेक्ट करना है और इन दो पिन्स पे जो हमारी दूसरी डीसी मोटर है, गियर डीसी मोटर है, इसके, इसको कनेक्ट करना है। तो ये हमारे मोटर ड्राइवर बोर्ड की असेंबली कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट स्टेप में हम इसकी प्रोग्रामिंग करना सीखते हैं। तो मैं make code dot microbit dot org में एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहा हूँ। Radio Controlled Car बनाने के लिए हमारे को दो प्रोग्राम्स लिखने पड़ेंगे। एक जो है वो हमारा ट्रांसमीटर का काम करेगा और एक जो है वो हमारा रिसीवर का काम करेगा। क्योंकि हम यहाँ पे Radio function यूज़ करना चाहते हैं, तो जैसा मैंने एक और वीडियो में समझाया है कि जब आप micro:bit में Radio function यूज़ करना चाहते हैं तो रेडियो में सबसे पहले आपको एक कॉमन ग्रुप सेटअप करना पड़ता है, ताकि जितने भी आप माइक्रोबिट्स उस पर्टिकुलर ग्रुप में यूज़ कर रहे हो वो एक कॉमन चैनल पर रहें। तो यहाँ पर हम एक ट्रांसमीटर और एक रिसीवर, दो micro:bit यूज़ कर रहे हैं और मैं चैनल नंबर सेलेक्ट कर रहा हूँ 255। हमारा ट्रांसमीटर का प्रोग्राम जो है वो बहुत सिंपल रहेगा। अगर हम बटन ए दबाते हैं तो ये जो हमारी कार है ये फॉरवर्ड जाए। अगर हम बटन बी दबाते हैं तो ये जो कार है ये रिवर्स में आए और अगर हम टिल्ट लेफ़्ट करते हैं तो ये कार लेफ़्ट मुड़ जाए, टिल्ट राइट करते हैं तो ये कार राइट मुड़ जाए और अगर हम बटन ए एंड बी दोनों दबाते हैं तो ये जो हमारी आरसी कार है ये रुक जाए। तो ये जो हमारी चार कमांड हैं ये सब इस ट्रांसमीटर जो हमारा micro:bit है इस ट्रांसमीटर को पहले हम कोड करना सीखते हैं। तो मैं Radio में जाकर यहाँ पर डिफरेंट स्ट्रिंग्स भेज रहा हूँ। तो मैं जो पहला स्ट्रिंग भेज रहा हूँ वो ऑन बटन ए प्रेस्ड है और हम स्ट्रिंग क्या भेज रहे हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि ए में हमारी कार फॉरवर्ड जाए तो मैं स्ट्रिंग भेज रहा हूँ एफ़। फिर इसी को डुप्लीकेट करके मैं कह रहा हूँ कि ऑन बटन बी प्रेस्ड हम चाहते हैं हमारी कार बैकवर्ड्स जाए और फिर हम यहाँ पर इनपुट में जाके ऑन शेक का जो ब्लॉक है इसको लाके अगर मैं इसका ड्रॉप डाउन देख रहा हूँ तो यहाँ से मैं ऑन टिल्ट लेफ़्ट कह रहा हूँ कि हमारी कार जो हम सिग्नल भेज रहे हैं वो है कि लेफ़्ट मुड़ जाए और यहाँ पर इसी को डुप्लीकेट करके मैं कह रहा हूँ कि टिल्ट राइट पर हमारी कार राइट मुड़ जाए तो हम आर जो है स्ट्रिंग की वैल्यू are यहाँ भेज रहे हैं। और फाइनली मैं कह रहा हूँ कि on button A plus B pressed हम चाहते हैं कि गाड़ी स्टॉप हो जाए तो हम एस भेज रहे हैं। तो यहाँ हमारे को केवल ये याद रखना है कि हम कौन सा स्ट्रिंग जो है वो भेज रहे हैं, एफ बी एल आर और एस। तो ये हमारा रिमोट का ट्रांसमीटर। और अब मैं इस प्रोग्राम को अपने ट्रांसमीटर जो हमारा micro:bit है इस पे ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। इसके बाद हम जो हमारा ये जो दूसरा micro:bit है जो हमारी कार पे लगा हुआ है इसको प्रोग्राम करते हैं। तो इसके लिए मैं फिर से मेक कोड में एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहा हूँ, आरसी कार रिसीवर। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमें Radio में ऑन स्टार्ट कहना है कि ये दोनों micro:bit सेम ग्रुप के हैं, तो क्योंकि उसको मैंने 255 पे किया था तो मैं इसको भी 255 पे कर रहा हूँ। अब यहाँ पर हम जो वहाँ से हमने स्ट्रिंग्स भेजे थे उनको रिसीव करेंगे एंड डिपेंडिंग अपॉन हम क्या रिसीव कर रहे हैं हम कमांड्स देंगे कि हमारा micro:bit से जो जुड़ी मोटर्स हैं वो कैसे बिहेव करें। तो इसके लिए मैं Radio में जाके, क्योंकि हमने वहाँ पे नंबर या वैल्यू नहीं भेजी थी, हमने स्ट्रिंग भेजा था, तो मैं कह रहा हूँ कि ऑन Radio रिसीव्ड स्ट्रिंग। तो अब हमें चेक करना है कि कौन सा जो स्ट्रिंग है वो रिसीव होगा तो क्या कमांड्स होंगी। तो हम पहले शुरू करते हैं कि हमने ट्रांसमीटर में बोला था कि ए बटन दबाने पे एफ स्ट्रिंग आएगा और एफ का मतलब है फॉरवर्ड। तो हम यहाँ कह रहे हैं, हम मैं लॉजिक में जाके एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहा हूँ कि if हमें ये देखना है कि रिसीव्ड स्ट्रिंग की वैल्यू अगर एफ़ है तो हम क्या करेंगे। तो सबसे पहले हमें चेक करना है कि क्या रिसीव्ड स्ट्रिंग एफ़ है कि नहीं है। तो ये बूलियन ऑपरेटर को चेक करने के लिए मैं फिर से लॉजिक में जाके यहाँ कंपैरिजन ब्लॉक्स में ये वाला कंपैरिजन ला रहा हूँ, ये वाली इक्वालिटी ला रहा हूँ। ये जो पहली इक्वालिटी है ये केवल न्यूमेरिकल वेरिएबल्स की इक्वालिटी चेक करती है। यहाँ पर हमने स्ट्रिंग भेजा है तो हमारे को स्ट्रिंग की इक्वालिटी चेक करनी है, इसलिए मैं ये पर्टिकुलर इक्वालिटी का ब्लॉक ला रहा हूँ जिसमें कोटेशन मार्क्स हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि अगर आप यहाँ पर ये न्यूमेरिकल वैल्यू लाओगे तो ये नहीं चलेगा। तो यहाँ मैं कह रहा हूँ कि if received string is equal to F, यानी कि फॉरवर्ड है, तो हम चाहते हैं कि हमारी जो मोटर्स हैं वो फॉरवर्ड रन करें। और मुझे फिर इसमें एक्सटेंशन ऐड करना पड़ेगा जो हमारा मोटर ड्राइवर बोर्ड है। तो किट्रॉनिक के मोटर ड्राइवर बोर्ड का मैं एक्सटेंशन यहाँ पर भी ऐड कर रहा हूँ। तो अब मैं यहाँ कह रहा हूँ कि जब एफ़ आए तो जो दोनों मोटर्स हैं उनको फॉरवर्ड डायरेक्शन में at a speed of let's say, अभी मैं थोड़ी कम स्पीड रख रहा हूँ, मे बी फिफ्टी, तो मैं कह रहा हूँ कि स्पीड ऑफ फिफ्टी पे फॉरवर्ड एंड दूसरी मोटर भी फिफ्टी के फिफ्टी पे फॉरवर्ड चले। फिर यहाँ पर अगर हम देखें जो हमारा ट्रांसमीटर है, इसमें अगर बी स्ट्रिंग हो वैल्यू तो हम चाहते हैं कि हमारी गाड़ी रिवर्स जाए। तो इसके लिए मैं फिर ये पूरा डुप्लीकेट करके अब चेक कर रहा हूँ कि अगर ये बैकवर्ड्स या सॉरी बी हमारे पास स्ट्रिंग वैल्यू आए तो हम चाहते हैं कि हमारी जो दोनों मोटर्स हैं वो रिवर्स चलें। फिर हमारी थर्ड कंडीशन यहाँ थी एल और आर, तो हम यहाँ कह रहे हैं इसको डुप्लीकेट करके कि अगर ये एल है यानी कि लेफ़्ट मुड़े तो मैं चाहता हूँ कि हमारी दोनों जो मोटर्स हैं वो फॉरवर्ड चलें, पर एक मोटर दूसरी मोटर से स्लोअर चले। इसकी वजह से जो है वो हमारी मोटर, हमारी जो गाड़ी है वो टर्न कर जाएगी। और ये अभी लेफ़्ट मुड़ेगी कि नहीं ये we can't be hundred percent sure, ये जब हम ट्राई करेंगे तब हमें समझ में आएगी, वरना हमारे को ये मोटर्स को रिवर्स करना पड़ेगा। और यहाँ मुझे हर जगह मोटर टू कहना है। तो हम एक मोटर को ज़्यादा स्पीड पे टर्न कर रहे हैं, दूसरी को कम स्पीड पे, और इस तरीके से हम टर्न जो है अपनी गाड़ी को टर्न करा पाएंगे। फिर हमारी जो नेक्स्ट है वो है कि अगर आर है तो, यानी राइट मुड़ना है तो फिर मैं इनको रिवर्स कर रहा हूँ, इसकी स्पीड ट्वेंटी कर रहा हूँ और मोटर टू की स्पीड फिफ्टी कर रहा हूँ। एंड फाइनली हमारी जो लास्ट कमांड है वो है अगर हम, हमें स्ट्रिंग मिले एस जिसमें कि हमारे को गाड़ी को रोकना है, तो मैं फिर से इसको डुप्लीकेट करके यहाँ कह रहा हूँ कि if the string is S तो हम चाहें तो हम इनकी दोनों की स्पीड ज़ीरो कर सकते हैं, या फिर हमारे पास यहाँ पर मोटर ड्राइवर बोर्ड में टर्न मोटर की कमांड है तो मैं कह रहा हूँ turn motor one off and turn motor two off. तो अब ये जो हमारा प्रोग्राम है, इसको हमारे को जो हमारा दूसरा micro:bit है, जो हमारी गाड़ी पे लगा हुआ है, इस पे ट्रांसफ़र करना है। तो मैं अब इसको अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर रहा हूँ और मैं अपने पहले micro:bit को एक पावर सप्लाई से कनेक्ट कर रहा हूँ। ये हमारा ट्रांसमिटिंग micro:bit है और अब हम अपने प्रोजेक्ट को टेस्ट करके देख सकते हैं। तो यहाँ जब मैं बटन ए दबा रहा हूँ तो मेरी गाड़ी फॉरवर्ड जा रही है, बटन ए भी दबा रहा हूँ तो स्टॉप हो जा रही है, बटन बी दबा रहा हूँ तो रिवर्स। और सिमिलरली अगर मैं टिल्ट लेफ़्ट कर रहा हूँ तो ये टर्न करेगी, और अगर टिल्ट राइट करूँगा तो व्हील्स की अपनी स्पीड बदलते हुए हम गाड़ी को टर्न कर सकते हैं। और फाइनल टेस्ट करने से पहले अगर हम चाहें तो हम अपने ट्रांसमीटर में कुछ इंडिकेशंस डाल सकते हैं कि हम सिग्नल क्या भेज रहे हैं। तो हम यहाँ पर फॉर एग्जांपल केवल मैं मैं एरोज़ बना सकता था, या मैं सिंपल यहाँ पे कह रहा हूँ कि send the radio string F and show F, तो हमें पता चलेगा कि ये फॉरवर्ड जा रही है गाड़ी। एंड हम यहाँ कह रहे हैं कि इसको डुप्लीकेट करके मैं कह रहा हूँ कि अगर रिवर्स जा रही है तो शो बी, रुक गई है गाड़ी तो हम मे बी क्रॉस बटन दबा सकते हैं, वॉट एवर, या एस डिस्प्ले कर सकते हैं। तो इस रिवाइज प्रोग्राम को मैं फिर इसमें अपने ट्रांसमिटिंग micro:bit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। ए दबाने पे फॉरवर्ड, बी दबाने पे रिवर्स, ए बी दबाने पे स्टॉप, और लेफ़्ट टिल्ट करने पे लेफ़्ट और राइट टिल्ट करने पे आर या राइट।